दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल हरियाणा कुंजी पर। दोस्तों, हिस्ट्री की जो क्लास की लाए हैं हम आपके साथ में, और दोस्तों आज हम हिस्ट्री क्लास में जो पाषाण काल है वो हड़प्पा काल से संबंधित वन लाइनर के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एनसीईआरटी, ल्यूसेंट और अदर बुक से लेकर आए हैं। दोस्तों बेसिकली वन लाइनर लाने का जो बेसिक उद्देश्य है वो ये है दोस्तों, ताकि आपकी जल्दी से जल्दी सारे जो क्वेश्चन आपने जो पढ़े हुए हैं उनकी फास्ट रिवीजन हो सके। दोस्तों जैसा कि हम जानते हैं जो हमारा इतिहास है उसको हम तीन भागों में बांटते हैं, प्राक इतिहास, अधो इतिहास और इतिहास। प्राक इतिहास को हम दोस्तों पाषाण काल के नाम से जानते हैं, अधो इतिहास को हम दोस्तों हड़प्पा के नाम से जानते हैं, और इतिहास को हम तीन भागों में बांटते हैं दोस्तों, प्राचीन इतिहास, मध्यकालीन इतिहास और आधुनिक इतिहास। दोस्तों आज हम इस क्लास में पाषाण काल व हड़प्पा काल के संबंधित सभी क्वेश्चन को लेकर आए हैं। करते हैं दोस्तों हम स्टार्ट पहले क्वेश्चन से। भारतीय प्राक इतिहास के पिता किसे कहा जाता है? तो दोस्तों हमारा इसका जो आंसर रहेगा दोस्तों रॉबर्ट ब्रूस फुट। जो रॉबर्ट ब्रूस फुट है दोस्तों उसको भारतीय प्राग इतिहास के पिता के नाम से जाना जाता है। आगे दोस्तों हम बात करते हैं भारतीय पुरातत्व के जनक कौन जाने जाते हैं? तो दोस्तों भारतीय पुरातत्व के जनक है वो अलेक्जेंडर कनिंघम को जाना जाता है। पशुपालन के जो साक्ष्य सर्वप्रथम है दोस्तों वो कहाँ से मिले हैं दोस्तों? वो दोस्तों मिले हमारे पास आजमगढ़ से, और जो आजमगढ़ है दोस्तों मध्य पाषाण काल का जो स्थल है। मध्य पाषाण काल के हड्डी से निर्मित आभूषण, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। हड्डी से निर्मित आभूषण <clears throat> Bharat में कहाँ से मिले हैं दोस्तों? वो मिले हैं दोस्तों महदहा से। इसके अलावा बात की जाए दोस्तों भारतीय उपमहाद्वीप में कृषि के प्राचीनतम साक्ष्यों की बात की जाए दोस्तों, दोस्तों एक क्वेश्चन पूछा जाता है भारत में कृषि के प्राचीनतम साक्ष्य है, और दोस्तों दूसरा पूछा जाता है भारतीय उपमहाद्वीप में कृषि के प्राचीनतम साक्ष्य है। तो दोस्तों भारतीय उपमहाद्वीप दोस्तों पाँच छः देशों पाँच देशों से मिलकर बना हुआ आपको पता ही है दोस्तों। दोस्तों भारतीय उपमहाद्वीप में कृषि के जो प्राचीनतम साक्ष्य मिले दोस्तों वो मिले दोस्तों लहुरादेव से। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ये दोनों ही बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। चलते हम आगे। आगे रहेगा दोस्तों हमारे पास भारत में मानव के सर्वप्रथम साक्ष्य कहाँ से मिले दोस्तों? वो मिले दोस्तों नर्मदा घाटी से मिले हैं। इसके अलावा बात की जाए दोस्तों वह स्थल जहाँ से पाषाण संस्कृति से लेकर हड़प्पा सभ्यता तक के सांस्कृतिक अवशेष मिले हैं दोस्तों, वो दोस्तों रहेगा हमारा मेहरगढ़। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। हमने दोस्तों इस वीडियो में ऑलमोस्ट सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ही रखे हैं जो कि सभी बुकों से निकाले गए हैं दोस्तों।
आगे हम बात करते हैं दोस्तों, नवादा टोली कहाँ पर स्थित है दोस्तों? नवादा टोली है दोस्तों मध्य प्रदेश के अंदर। भीम बेटका की गुफाएं हैं दोस्तों, वो किस लिए प्रसिद्ध है दोस्तों? वहाँ पे दोस्तों गुफाओं में शैल चित्र मिले हैं दोस्तों। काल के साथ साथ कुत्ते के दफनाने के साक्ष्य भी मिले हैं दोस्तों। ये है मेरे दोस्तों ब्रिज होम, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों ये भी। जो कंकालों के साथ में कुत्ते के साक्ष्य मिले हैं वो मिले हैं दोस्तों ब्रिज होम से। इसके अलावा बात की जाए दोस्तों, भारत में राष्ट्रीय मानव संग्रहालय कहाँ पर स्थित है दोस्तों? वो रहेगा हमारे पास भोपाल के अंदर दोस्तों। भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण के प्रथम महानिदेशक कौन थे दोस्तों? वो थे दोस्तों जॉन मार्शल। चलते हैं दोस्तों हम आगे। दोस्तों पाषाण काल के आखिर एवं खाद्य संग्रह काल जो बोला जाता है दोस्तों, भारत में इस काल में मनुष्य के शारीरिक अवशेष कहीं से भी नहीं मिल प्राप्त हुए दोस्तों। ये भी इंपॉर्टेंट तथ्य है दोस्तों, आपसे पूछा जा सकता है कि निम्न में से कौन सा कथन सही है या नहीं है। इस टाइप में क्वेश्चन दोस्तों वहाँ पे आते हैं दोस्तों। इस जो टाइप जो समय के जो मनुष्य थे उसकी जो जाति थी वो ग्रीको जाति के संबंध रखते थे दोस्तों। और दोस्तों यहाँ पे जो, जो मनुष्य जाति थी पूरा शिकार के ऊपर डिपेंडेंट थी। इसके अलावा दोस्तों मानव के अग्नि का ज्ञान था, लेकिन इसके उसको कैसे जलाया जाता है इससे परिचित नहीं थे दोस्तों। चलते दोस्तों आगे। पाषाणकालीन मानव निर्मित गुफा के साक्ष्य के जो दोस्तों वो मिले हैं दोस्तों भीमबेटका मध्य प्रदेश से। इंपॉर्टेंट साक्ष्य दोस्तों, कई बार पूछा जा चुका है, एसएससी में पूछ चुका और एसएससी तो बहुत बार पूछती है इनसे। भारत में मानव खोपड़ी का सर्वप्रथम प्रमाण किस स्थल से प्रमाण हो जो मिला है? वो मिला है दोस्तों मानव खोपड़ी मिले दोस्तों हथनौर मध्य प्रदेश से। ये भी दोस्तों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। जो मध्य पाषाण काल के दोस्तों अन्य महत्वपूर्ण तथ्यों की बात की जाए तो इस काल में है दोस्तों, जो पहले क्या था दोस्तों पा, पूरा पाषाण काल तक की बात की जाए तो दोस्तों वहाँ पे जो पत्थर के बड़े बड़े हथियार होते थे, जो मध्य पाषाण काल में दोस्तों हथियारों का साइज छोटा हो गया, और जो नौ पाषाण काल है दोस्तों उसके अंदर हम पढ़ेंगे कि हथियारों के जो साइज है छोटे के साथ साथ नकुले भी हो गए थे। ठीक है दोस्तों, तो मध्य पाषाण काल के साक्ष्य पढ़ते हैं दोस्तों। एक सेकंड दोस्तों, रंग से सेलेक्ट कर लेता हूँ।
ऑलमोस्ट छोटे थे दोस्तों। इसके अलावा बात की जाए दोस्तों मानव अस्थि पिंजर के सर्वप्रथम साक्ष्य जो मिले हैं दोस्तों वो इसी काल से मिले हैं दोस्तों। और भारत का सबसे बड़ा मध्य पाषाणकालीन स्थल, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। भारत का जो सबसे बड़ा मध्य पाषाण कालीन स्थल है दोस्तों वो है दोस्तों बागोर भीलवाड़ा में कोठारी नदी के किनारे। चलते हैं दोस्तों हम आगे। मध्य पाषाण काल में पशुपालन प्रारंभ हुआ था, जिसके प्रथम साक्ष्य कहाँ से मिले दोस्तों? वो मिले हैं दोस्तों आदमगढ़ और होशंगाबाद से। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। जो पशुपालन की बात की जाए तो वो दोस्तों मध्य पाषाण काल में स्टार्ट हुआ था। और जो दोस्तों बात की जाए बस्तियाँ बनाने की या बस्तियों के साक्ष्य जो मिले हैं दोस्तों वो हमारे पास नौ पाषाण काल मिले हैं। इसके अलावा बात की जाए दोस्तों जो पहिया का जो ज्ञान था, जो कृषि का जो ज्ञान था, वो भी दोस्तों नौ पाषाण काल में ही मिलते हैं। पशुपालन दोस्तों हमारे पास मध्य पाषाण काल में स्टार्ट हो गया था। आगे चलते हैं दोस्तों नौ पाषाण काल। दोस्तों जो नौ पाषाण काल की युग की प्राचीनतम बक्सी बस्ती की बात की जाए तो मिली है दोस्तों जो बलूचिस्तान में मेहरगढ़ है वहाँ से मिली है दोस्तों, इंपॉर्टेंट है ये भी। नौ पाषाण काल में कृषि का प्राचीनतम साक्ष्य है। जो कृषि का जो प्राचीनतम साक्ष्य की बात की जाए दोस्तों मेहरगढ़ से मिला है और वहाँ से जो साक्ष्य मिले दोस्तों गेहूं के और जौ के साक्ष्य मिले हैं। इसके अलावा दोस्तों बात की जाए बिहार स्थित नौ पाषाणकालीन स्थल जहाँ से हड्डी के उपकरण पाए गए हैं दोस्तों वो मिले हैं दोस्तों चिराग से, जो हिरण के सिंह है वहाँ से मिले हैं। दोस्तों बात की जाए नौ पाषाण कालीन में जो बात किया था मैंने अभी कि हड्डी या पत्थरों के, तो उसके साक्ष्य की बात की जाए तो बिहार के चिरांद से मिले हैं और जो हथियार जो मिला है दोस्तों वो हिरण के सिंह के बनाया गया था। वह नौ पाषाणकालीन स्थल जहाँ से चावल व धान के प्राचीनतम साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, एसएससी तो ऑलरेडी पूछ चुकी है क्वेश्चन दो तीन बार। दोस्तों जो चावल व धान के जो प्राचीन दोस्तों वो मिलेगा हमारे पास कोलिडवा। कोलिडवा है दोस्तों ये बोलन नदी है उसके किनारे पर इलाहाबाद के अंदर स्थित है। पहिए व कृषि का आविष्कार किस काल में हुआ दोस्तों? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, नवपाषाण एसएससी पूछ के दोस्तों ये क्वेश्चन तो। इसके अलावा बात की जाए दोस्तों मानव द्वारा सर्वप्रथम किस धातु का प्रयोग किया गया? दोस्तों मानव द्वारा सबसे प्रथम तांबा धातु का प्रयोग किया गया। जो अनुमानित जो टाइम है वो पाँच हजार ईसा पूर्व के आसपास इसकी का प्रयोग किया गया था दोस्तों। मानव द्वारा तांबे का प्रयोग का प्रमाण के रूप में तांबे की कुल्हाड़ी किस स्थल से प्राप्त हुई है दोस्तों? तांबे की कुल्हाड़ी के बारे में पूछा गया दोस्तों, वो मिला दोस्तों अतिमपक्कम मद्रास, ये दोस्तों तमिलनाडु के अंदर से स्थान है।
भारत में प्रथम ग्रामीण सभ्यता की स्थापना किस काल में हुई दोस्तों? ताम्र पाषाण काल में दोस्तों। जो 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 हड़प्पा सभ्यता पढ़ते हैं दोस्तों, नगरीय सभ्यता थी, लेकिन कुछ जगह है जो जहाँ से हमें ग्रामीण सभ्यता के भी साक्ष्य मिले हैं। और दोस्तों ताम्र पाषाण युग से हमारे पास ग्रामीण सभ्यता की शुरुआत हो गई थी दोस्तों। लेकिन जब हड़प्पा सभ्यता की बात करेंगे दोस्तों, वो पूरी तरह से नगरीय सभ्यता की हम बात करेंगे। इसके अलावा दोस्तों हमारे पास कुछ स्थल है जो किसी नदी के किनारे स्थित है, वो हम बात करें दोस्तों मेसोपोटामिया है दोस्तों, वो इराक का है दोस्तों। उस जो किस शहर के नद, जो शहर है नदी के किनारे स्थित है वो रहेगा दोस्तों दजला व और फरात नदी के किनारे। मिस्र की जो सभ्यता है दोस्तों वो नील नदी के किनारे फली फूली थी। उत्तरी चीन की जो सभ्यता थी दोस्तों वो हांगू नदी के किनारे सभ्यता फैली थी। और हड़प्पा सभ्यता दोस्तों सिंधु नदी के किनारे। दोस्तों हड़प्पा जो है ये रावी नदी के किनारे मिलेगा। और जो मोहनजोदाड़ो जो सभ्यता है वो दोस्तों मिलेगी हमारे पास सिंधु नदी के किनारे। ठीक है दोस्तों, लेकिन हड़प्पा सभ्यता ओवरऑल की बात की जाए तो दोस्तों वो मिलेगा हमारे पास सिंधु नदी के किनारे। ग्रामीण संस्कृति ग्रामीण संस्कृति होने के बावजूद जोरवे संस्कृति की वह बस्ती जिस पर नगरीकरण की प्रक्रिया प्रारंभ हो गई थी दोस्तों, वो रहेगा दायमाबाद और इनाम गांव। दोस्तों तो जोरवे जो संस्कृति है वो दक्षिण जो भारत है उसकी संस्कृति मानी जाती है। वहाँ पे दोस्तों ग्रामीण संस्कृति तो थी थी, उसके साथ में नगरीकरण की संस्कृति के भी साक्ष्य मिले हैं। और जिस संस्कृति नगरीकरण के साक्ष्य जो मिले हैं वो मिले दोस्तों दायमाबाद और इनाम गांव से। इसके अलावा दोस्तों अगला क्वेश्चन है, मोगालिथ का क्या अभिप्राय है? मोगालिथ है दोस्तों बड़े बड़े प्रखंड खंडों का या कब्र का जो बड़े बड़ी होती थी उसको हम स्मारक होते थे, उनको हम मोगालिथ के नाम से जानते थे। भारत में सर्वप्रथम शहरी सभ्यता की स्थापना कब हुई दोस्तों? जो शहरी सभ्यता की स्थापना हुई दोस्तों सिंधु घाटी सभ्यता के दौरान हुई दोस्तों। जैसे मैंने अभी बताया था आपको कि सिंधु घाटी सभ्यता थी, नगरीय सभ्यता थी। इसके बाद की जाए दोस्तों मृदभांड संस्कृतियों का नामकरण किस आधार पर किया जाता था? दोस्तों बर्तनों की जो उसके ऊपर चित्र होते थे, जो चमक होती थी, रंग होती थी, उसके आधार पर जो मृद जो संस्कृति है मृदभांड की उसका नामकरण किया जाता था। भारत में लोह युग का प्रारंभ कब से माना जाता है दोस्तों? जो तम ताम्र युग की बात की जाए तो पाँच हज़ार ईसा पूर्व के आसपास माना गया था, लेकिन लोहा युग की बात की जाए दोस्तों लगभग एक हज़ार ईसा पूर्व से स्टार्ट हुआ दोस्तों। तो इसके साक्ष्य कहाँ से मिले दोस्तों? वो मिले दोस्तों अंतरजीखेड़ा और एटा से।
अगला क्वेश्चन है दोस्तों, विश्व के संदर्भ में लौह युग का प्रारंभ कब हुआ? दोस्तों विश्व में बात की जाए लौह युग की तो तेरह सौ ईस्वी पूर्व में हुआ था और भारत की बात की जाए तो दोस्तों एक हज़ार ईसा पूर्व में हुआ था दोस्तों। किस पुस्तक में चौबीस बैलों द्वारा खींचे गए हल के उल्लेख है? दोस्तों जो पुस्तक है जिसमें चौबीस बैलों द्वारा खींचे गए हल का उल्लेख है दोस्तों, वो रहेगी दोस्तों हमारे पास कांठक संहिता। हमारा अगला क्वेश्चन रहेगा दोस्तों, मानव द्वारा सबसे पहले किस अनाज की खोज की गई थी दोस्तों? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, जो मानव द्वारा सबसे पहले जो अनाज की खोज की गई थी दोस्तों वो रहेगी दोस्तों हमारे पास जौ। और जो सबसे पहले जो खाद्य पदार्थ यूज किया गया दोस्तों वो रहेगा हमारे पास चावल। खाद्यान्नों की कृषि सर्वप्रथम कब प्रारंभ हुई दोस्तों? वो हुई दोस्तों नवपाषाण काल। क्योंकि दोस्तों कृषि का जो विकास हुआ है, कृषि जो स्टार्ट हुई है वो दोस्तों नवपाषाण काल में हुई है। तो दोस्तों तो ये है दोस्तों कृषि का सर्वप्रथम प्रारंभ भी नवपाषाण काल में ही होगा दोस्तों। एक ही कब्र से तीन मानव कंकाल कहाँ से प्राप्त हुआ दोस्तों? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। एक ही कब्र से तीन मानव कंकाल जो प्राप्त हुए वो दोस्तों मिले हमें दमदमा से। आग का आविष्कार दोस्तों कब हुआ दोस्तों? आग का तो आविष्कार दोस्तों सबसे पहले हुआ था जब पूरा पाषाण काल की हम बात करते हैं। आदि मानव का टाइम होता है उसको हम पूरा पाषाण काल के नाम से भी जानते हैं। ज्ञानी मानव का धरती पर अवतरण कब से माना दोस्तों? जो मानव का जो अवतरण है धरती पर वो तीस से चालीस हजार वर्ष पूर्व माना जाता है दोस्तों। कृषि व पहिए का आविष्कार दोस्तों कब हुआ दोस्तों? नवपाषाण काल में दोस्तों, इंपॉर्टेंट है दोस्तों ये भी। अगला क्वेश्चन रहेगा दोस्तों, ताम्र युग की वह बड़ी बस्ती इनाम गांव का संबंध किस संस्कृति है? दोस्तों ये क्वेश्चन पहले भी आ चुका है दोस्तों। जो जोरवे संस्कृति है, जो इनाम गांव है, वो वहाँ की संस्कृति भी मानी जाती है दोस्तों। ये जो कुछ संस्कृति है उसके संबंधित बर्तन है दोस्तों, जैसे मालवा की जो संस्कृति है उससे हमें काला व लाल रंग के बर्तन मिलते हैं दोस्तों। जोखे की जो संस्कृति है दोस्तों वहाँ से हम लाल रंग के बर्तन मिलते हैं दोस्तों। ब्रिज होम की जो संस्कृति है दोस्तों वहाँ से दूसरे रंग के मिलते हैं दोस्तों, ये इंपॉर्टेंट है दोस्तों। और दक्षिणी पाषाणकालीन है दोस्तों, वहाँ से हमें मिले हैं चमकीले जो दूसर है वहाँ से मिला दोस्तों। जो पूर्वी नवपाषाण है दोस्तों वहाँ से लाल भूरा मिला है। यहाँ से दोस्तों आपको ये नीचे के तीन याद रखना पड़ेगा, तीनों इंपॉर्टेंट है दोस्तों।
पूर्व पाषाण काल में मानव की जीविका का आधार क्या था दोस्तों? जो पूर्व पाषाण काल है या पूरा पाषाण काल के नाम से बोलते हैं दोस्तों, उसके अंदर मानव की जीविका का आधार दोस्तों शिकार था। मानव के जो स्थायी निवास के जो साक्ष्य है वो कम कम मिले दोस्तों, जैसे कि मैंने बताया था कि बस्तियों के जो साक्ष्य मिले हैं वो दोस्तों मिले हैं नौ पाषाण काल में। कृषि के जो प्रथम साक्ष्य दोस्तों मेहरगढ़ से मिले हैं दोस्तों। चावल के जो प्राथमिक साक्ष्य मिले हैं दोस्तों कोरिडवा से मिलते हैं दोस्तों। ये था हमारे पास पाषाण काल के जो दो भाग थे हमारे, पूरा पाषाण काल और मध्य पाषाण, जो हमारे पास पाषाण काल हमारा कंप्लीट ही हो गया दोस्तों। अब अब बात करते हैं अद्यो पाषाण काल की या हड़प्पा सभ्यता। जो हड़प्पा सभ्यता का जो दोस्तों जो टाइम पीरियड की बात की जाए तो वो दोस्तों रहेगा हमारे पास चौबीस सौ से सत्रह सौ ईसा पूर्व के बीच में रहे हैं दोस्तों। करते हैं स्टार्ट दोस्तों पहले क्वेश्चन से। सिंधु घाटी सभ्यता गैर आर्य थी क्योंकि यह एक नगरीय सभ्यता थी। दोस्तों सिंध जो सिंधु घाटी सभ्यता जो आर्य हमारे वैदिक काल के अंदर, वैदिक काल के अंदर आए थे दोस्तों, लेकिन सिंधु घाटी सभ्यता वैदिक काल से पहले की सभ्यता थी और ये नगरीय व्यवस्था थी। वैदिक काल के अंदर जब आर्यों का आगमन होता है तो वहाँ पर जो हमारी संस्कृति है वो ग्रामीण हो गई थी। हमारा अगला क्वेश्चन है दोस्तों, सिंधु घाटी सभ्यता को आर्यों से पूर्व रखे जाने का महत्वपूर्ण क्या है दोस्तों? वो है दोस्तों मृदभांड। जो सिंधु घाटी सभ्यता के जो मृदभांड मिले हैं और जो जो हमारे पास वैदिक काल के अंदर जो मृदभांड मिले हैं उनमें बहुत ज़्यादा डिफरेंस है दोस्तों। इसलिए सिंधु घाटी सभ्यता का जो टाइम पीरियड है वो आर्यों के आगमन से पहले का माना जाता है। हड़प्पा संस्कृति की जानकारी का मुख्य स्रोत क्या है दोस्तों? हड़प्पा संस्कृति की जो जानकारी का मुख्य स्रोत है दोस्तों पुरातात्विक खुदाई। जैसे हम दोस्तों बात करते हैं राजस्थान के अंदर, जो गुजरात के अंदर, पंजाब के अंदर, हरियाणा के अंदर विभिन्न स्थलों की खोज की गई है, जहाँ से हमें हड़प्पा सभ्यता के जो स्थल मिले हैं वहाँ से हमें इसकी जो जानकारी मिलती है। भारत में चांदी की उपलब्धता के प्राचीनतम साक्ष्य कहाँ से मिले दोस्तों? हड़प्पा सभ्यता से या हड़प्पा संस्कृति से। चलते हैं दोस्तों हम आगे। हड़प्पा में मिट्टी के बर्तनों पर विशेषतः किसका प्रयोग होता है दोस्तों? जो लाल रंग का दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों। जो हड़प्पा के जो बर्तन होते थे मिट्टी के, उसके ऊपर लाल रंग का सामान्यतः प्रयोग किया जाता था दोस्तों। और जैसे पाषाण काल की बात करें तो वहाँ पे धूसर रंग के मिलते थे दोस्तों, जैसे हमने अभी बात की थी दोस्तों, चमकीले धूसर मिलते थे दोस्तों। जुते हुए खेत के जो साक्ष्य दोस्तों वो कहाँ से मिले दोस्तों? कालीबंगा। कालीबंगा रहे दोस्तों राजस्थान के अंदर। हड़प्पा कालीन स्थल मांडा जो है दोस्तों कहाँ पे स्थित है? वो हमारे पास जम्मू कश्मीर में रहेगा दोस्तों। अगर बात की जाए जो मांडा किस नदी के किनारे स्थित है, वो दोस्तों रहेगा हमारे पास चेनाब नदी।
आगे हम दोस्तों इसको डिटेल में करा देंगे। हड़प्पाकालीन स्थल राखीगढ़ी हरियाणा के किस राज्य में है दोस्तों? हम जानते हैं हरियाणा के अंदर है दोस्तों। हड़प्पाकालीन स्थल दाइमाबाद कहाँ पे दोस्तों? वो रहेगा पास महाराष्ट्र में दोस्तों। सिंधु घाटी सभ्यता का जो बंदरगाह नगर है दोस्तों कौन सा था दोस्तों? लोथल। भारत के अंदर तो दोस्तों लोथल था, लेकिन इसकी और भी है हड़प्पाकालीन जो बंदरगाह है वो है दोस्तों। हम आगे डिस्कस करेंगे उसको भी। भारत का सबसे बड़ा हड़प्पाकालीन पुरास्थल कौन सा दोस्तों? राखीगढ़ी है दोस्तों। अगर बात की जाए दोस्तों अभी करंट में जो न्यूज़ आई थी या सोर्स मिले हैं दोस्तों में, तो उसमें जो धोलावीरा को है दोस्तों वो भी हड़प्पाकालीन सभ्यता का सबसे बड़ा स्थल बताया गया है। लेकिन दोस्तों जो एचएससी या एसएससी जो क्वेश्चन पूछती है वो ऑप्शन के आधार पर पूछती है। अगर धोलावीरा दोस्तों तो धोलावीरा के साथ जाना पड़ेगा। हमारा अगला क्वेश्चन है दोस्तों, सिंधु घाटी के जो लोग हैं वो विश्वास करते थे, मातृशक्ति में विश्वास रखते हैं दोस्तों। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। सिंधुकालीन स्थल मोहनजोदड़ो की खोज किसने की दोस्तों? वो की दोस्तों राखलदास बनर्जी ने की है दोस्तों, उन्नीस सौ इक्कीस के, उन्नीस सौ इक्कीस से उन्नीस सौ बाईस, बाईस के अंदर की है दोस्तों। हड़प्पा की खोज का श्रेय किसको जाता है दोस्तों? दयाराम साहनी को जाता है दोस्तों। हड़प्पाकालीन स्थल जहाँ घरों से में कुएँ के अवशेष मिले दोस्तों। एक मिनट दोस्तों, जो हरियाणा का एक जो हड़प्पाकालीन स्थल है जहाँ से दोस्तों घरों घरों में कुएँ के जो साक्ष्य मिले दोस्तों वो रहेगा हमारे मोहनजोदड़ो से मिले हैं दोस्तों। सर्वप्रथम मानव ने किस धातु का प्रयोग किया दोस्तों? वो रहेगी दोस्तों तांबा। तांबा का जो सर्वप्रथम प्रयोग किया दोस्तों मानव ने किया है। हड़प्पाकालीन स्थल में किस धातु का अभी तक ज्ञात नहीं है दोस्तों? वो है दोस्तों लोहा का। जो हमारे पास हड़प्पाकालीन सभ्यता स्थल की खुदाई हुई है दोस्तों, वहाँ किसी भी स्थान से हमें लोहे के साक्ष्य नहीं मिले। लोहे का जो प्रमाण मिलता है दोस्तों वो मिलता है दोस्तों हमें वैदिक काल के अंदर, जो सकी एक हज़ार ईस्वी के अंदर हमें बताया गया है दोस्तों भारत के अंदर। और विश्व की बात की जाए तो, तो, तो विश्व की बात की जाए तो तेरह सौ ईसा पूर्व के आसपास हमें लोहे के जो साक्ष्य मिलते हैं। तीन भागों में बटा हुआ हड़प्पा नगर धोलावीरा किस राज्य में स्थित है? वो दोस्तों गुजरात के अंदर। ये एकमात्र ऐसा शहर है दोस्तों जो, जो तीन भागों में बटा हुआ है। हड़प्पा के अधिकतम जो शहर है या नगर है वो हमेशा दो भागों में बटे हुए थे, उच्च वर्ग और निम्न वर्ग। लेकिन जो धोलावीरा जो, जो नगर है वो तीन भागों में बटा हुआ था दोस्तों। सिंधु घाटी सभ्यता किस लिए जानी जाती है दोस्तों? सिंधु घाटी सभ्यता जानी जाती है दोस्तों अपने नगर नियोजन के लिए, क्योंकि यहाँ पे एक नगरीय नियोजन था और नगरीय सभ्यता भी थी। इनका जो सड़कें थी वो आपस में नब्बे डिग्री पे काटती थी दोस्तों, सड़कें चौड़ी थी दोस्तों, ठीक है दोस्तों। और जो खिड़की और दरवाजे थे दोस्तों वो सड़कों से पीछे की तरफ खुलते थे दोस्तों। ये सिंधु घाटी सभ्यता की कुछ महत्वपूर्ण विशेषताएं थी।
अगला क्वेश्चन है दोस्तों, किस हड़प्पाकालीन नगर में उन्नत जल प्रबंध व्यवस्था का प्रणा जो साक्ष्य मिले दोस्तों, वो मिले दोस्तों धोलावीरा से। दोस्तों सबसे महत्वपूर्ण क्वेश्चन है दोस्तों ये कि जो सबसे अच्छी जो जल निकासी की प्रणाली की बात की जाए या जल प्रबंध की व्यवस्था की बात की जाए तो वो दोस्तों मिले हैं हमारे पास धोलावीरा से। धोलावीरा रहेगा दोस्तों गुजरात के अंदर। वस्त्र के लिए कपास की खेती आरंभ करने के जो पहले साक्ष्य जो कहाँ पे मिले दोस्तों, वो दोस्तों मिले भारत के अंदर। जो भारत को ही दोस्तों कपास की खोज का श्रेय दिया जाता है दोस्तों। और सूती वस्त्र उद्योग जो जो अंग्रेजों के समय में बहुत ही फेमस हो गया था एक टाइम पे भारत में, उसकी जो शुरुआत है सूती वस्त्र उद्योग की वो भी भारत के अंदर ही माना जाता है। सिंधु घाटी सभ्यता में प्रसिद्ध वृषभ मुद्रा कहाँ से प्राप्त हुई दोस्तों? जो वृषभ की मुद्रा है दोस्तों वो मिली है दोस्तों हमारे मोहनजोदड़ो से। नील नदी के किनारे, नील नदी के तट पर कौन सी सभ्यता का जो विकास हुआ दोस्तों, वो है दोस्तों मिस्र की सभ्यता। अगला क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, याद रखना इसको, कई बार पूछा जा चुका है दोस्तों। लेखन कला की उचित प्रणाली निम्न में से या सर्वप्रथम किस सभ्यता की है दोस्तों? पूछा गया दोस्तों। तो लेखन कला जो कार्य किया गया है वो सबसे पहले किस सभ्यता के द्वारा किया गया है दोस्तों? सुमेरिया की जो सभ्यता है उसने अपना इतिहास को सबसे पहले लिखना स्टार्ट किया था। दोस्तों पश्चिमी स्थल की बात की जाए हड़प्पा सभ्यता स्थल की, तो रहेगा हमारे पास सुतकांगी डोर, जिस नदी के किनारे स्थित है दोस्तों वो रहेगी दास नदी, और जहाँ पे स्थित है दोस्तों ये रहेगा बलूचिस्तान। इंपॉर्टेंट है दोस्तों, कई बार पूछा जा चुका है। <clears throat> पूर्वी स्थल की बात की जाए दोस्तों वो रहेगा आलमगीर, किस नदी के किनारे है दोस्तों? हिंडन नदी के किनारे स्थित है। कहाँ पे दोस्तों? मेरठ के अंदर। जो इस स्थल की खोज की दोस्तों भारत सेवक समाज संस्था के द्वारा की गई है दोस्तों, इंपॉर्टेंट है ये भी। उत्तरी क्षेत्र जैसा कि बता चुका हूँ दोस्तों मांडा के अंदर रहेगा, मांडा रहेगा दोस्तों चिनाब नदी के किनारे और जम्मू कश्मीर के अंदर रहेगा दोस्तों। दक्षिणी स्थल की बात की जाए दोस्तों वो रहेगा हमारे पास दाइमाबाद, जो नदी है दोस्तों वो परवरा नदी है, जिस जो गोदावरी की सहायक नदी थी दोस्तों। ये रहेगा दोस्तों हमारे पास महाराष्ट्र के अंदर। इसके अलावा बात की जाए दोस्तों सिंधु घाटी सभ्यता के अंदर जो बड़े नगर की बात की जाए तो दोस्तों वो थे हमारे पास छः, कहीं जगह सात भी दिया दोस्तों, कहीं जगह छः भी दिया दोस्तों। अगला क्वेश्चन रहेगा दोस्तों, हड़प्पा की मोहरों पर सर्वाधिक किस पशु का अंकन किया है दोस्तों? एक सरंगी वाले पशु का। हमारा अगला क्वेश्चन है दोस्तों, सिंधु घाटी सभ्यता में नगरों और घरों का विन्यास के लिए कौन सी विधि अपनाई गई है दोस्तों? जो अपनाई गई है दोस्तों ग्रीक विधि थी, जो ग्रिड विधि है दोस्तों वो अपनाई गई है दोस्तों, ठीक है।
सिंधु घाटी सभ्यता का नामकरण की बात की जाए दोस्तों, हड़प्पा सभ्यता, सबसे पहले हड़प्पा सभ्यता की खोज के कारण इसका नाम दोस्तों हड़प्पा सभ्यता पड़ा था दोस्तों। सिंधु घाटी सभ्यता की बात की, सिंधु सभ्यता की बात की जाए दोस्तों, जो सिंधु नदी के आसपास का जो क्षेत्र होने के कारण इसका नाम जो सिंधु सभ्यता पड़ा था दोस्तों। कांस्य युगीन सभ्यता क्यों कहा था दोस्तों? तो सिंधुवास सिंधुवासी थे, उन्होंने सबसे पहले कांसा धातु का प्रयोग किया दोस्तों, इसलिए कांस्य युगीन सभ्यता के नाम से जानते हैं दोस्तों। सिंधु सरस्वती सभ्यता क्यों कहते हैं दोस्तों? तो इसका जो अधिकांश क्षेत्र है जो हड़प्पा का, वो सिंधु सभ्यता गंगा नदी के बीच में है दोस्तों, इसलिए इसको सिंधु सरस्वती सभ्यता कहते हैं दोस्तों। प्रथम नगरीय क्रांति की बात की जाए दोस्तों, प्रथम बार नगरों का उदय हुआ है दोस्तों, या क्योंकि नगरीय सभ्यता के जो सबसे पुराने प्रमाण मिले हैं दोस्तों वो यहीं से मिले, इसलिए इसको नगरीय क्रांति भी कहा जाता है। इसके अलावा बात की जाए दोस्तों, जो हड़प्पा संस्कृति का जो शासन था वो किसके हाथों में था दोस्तों? वो वणिक वर्ग के हाथों में था दोस्तों। स्वतंत्रता के बाद हड़प्पा संस्कृति के सर्वाधिक स्थल कहाँ से खोदे गए दोस्तों? वो मिले दोस्तों गुजरात के अंदर से मिले दोस्तों। सिंधु घाटी सभ्यता के जो बंदरगाह है दोस्तों, महत्वपूर्ण बंदरगाह वो रहेगी दोस्तों सूत कोटड़ा और लोथल दोस्तों, दोनों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। सिंधु घाटी की सभ्यता को किस युग में रखा जाता है? तो कांस्य युगीन सभ्यता के नाम से भी जानते हैं दोस्तों। सिंधु घाटी की सभ्यता के मूल निवासी कौन थे दोस्तों? द्रविड़ और भूमध्य सागरीय थे दोस्तों। सिंधु घाटी सभ्यता की सबसे बड़ी बिल्डिंग कौन सी दोस्तों? अनानागार दोस्तों। मोहनजोदड़ो का जो अनानागार है वो सिंधु घाटी सभ्यता की सबसे बड़ी स्थल है दोस्तों। स्वास्तिक का जो चिन्ह है की देन है वो दोस्तों कहाँ की है दोस्तों? वो रहेगी दोस्तों हमारे पास हड़प्पा सभ्यता की देन है दोस्तों। चलते हैं दोस्तों अगले वाले क्वेश्चन पे। सिंधु घाटी सभ्यता के विनाश का जो सबसे प्रभावी कारण जो माना गया है दोस्तों बाढ़ माना गया है, क्योंकि दोस्तों सिंधु घाटी सभ्यता के जो पतन की बात की जाए तो पतन के अलग अलग कारण दिए, किसी ने आर्यों के आगमन से बोला, किसी ने कुछ बोला, किसी ने बाढ़ का दोस्तों बोला है। तो दोस्तों सबसे जो प्रमाणिक जो कारण माना गया वो दोस्तों बाढ़ माना गया। सिंधु घाटी सभ्यता का एकमात्र नगर जिसके दरवाजे मुख्य सड़क की ओर खुलते थे दोस्तों, एकमात्र जो स्थल है दोस्तों वो रहेगा लोथल। जैसा कि दोस्तों मैंने आपको बताया कि हड़प्पा जो सिंधु घाटी सभ्यता के जो स्थल है उसकी जो जो दरवाजे और खिड़की है दोस्तों वो मैं गली की तरफ न होकर पीछे की तरफ खुलती थी, लेकिन लोथल एकमात्र ऐसा स्थल है दोस्तों जहाँ से उसकी दरवाजे और खिड़की वो पीछे की तरफ खुलती थी। एकमात्र हड़प्पाकालीन शहर जिसका निचला शहर भी किलो से घिरा हुआ था दोस्तों, कालीबंगा। दोस्तों जैसा कि मैंने अभी बताया था आपको थोड़ी देर पहले ही कि हड़प्पाकालीन में से जो एक उच्च वर्ग एक निम्न वर्ग के जो जो मकान में दोस्तों मिले थे। जो उच्च वर्ग है दोस्तों वो किलाबंदी के द्वारा हुआ था, निम्न वर्ग किलेबंदी नहीं होती थी, लेकिन एकमात्र शहर जहाँ पे जो निचला शहर है दोस्तों वो किलों से घिरा हुआ था दोस्तों वो मिला कालीबंगन का।
इसके अलावा बात की जाए दोस्तों सिंधु घाटी सभ्यता की जो लिपि की बात की जाए तो भावचित्रात्मक थी दोस्तों, जो आज तक अभी तक पढ़ी नहीं गई है दोस्तों। एक रोचक तथ्य के बात आता हूँ दोस्तों, एक इंसान था, उसका नाम मेरे को ध्यान में नहीं आ रहा, कि उन्होंने यह प्रमाण किया था कि दोस्तों मैंने जो सिंधु घाटी सभ्यता की जो भाषा उसको पहचान लिया है और उसको पढ़ ले पढ़ लिया जाएगा। तो उन्होंने दोस्तों पहले पढ़ा था उसको, लेकिन जब बाद में पता चला कि वो फेक न्यूज़ थी वो, और वो आदमी था वो लोगों को मूर्ख बना रहा था, उसके बाद उसको सजा भी हो गई थी। सिंधु घाटी सभ्यता की जो पूजनीय पशु है वो था दोस्तों कुबड़ वाला सांड, इसकी जो सिंधु घाटी सभ्यता पूजा करते थे। जो युग्म समाधियों के जो साक्ष्य मिले दोस्तों वो मिले हमारे पास लोथल और कालीबंगा से। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। युग्म समाधि का मतलब क्या है दोस्तों, एक या दो या दो से अधिक जो समाधि एक साथ होती है दोस्तों उसको युग्म समाधि बोली जाती है दोस्तों। उसके जो साक्ष्य मिले दोस्तों वो मिले हैं लोथा और लोथल और कालीबंगा से। दोस्तों ये जो हमारे पास कुछ महत्वपूर्ण स्थल है दोस्तों जो किसी न किसी नदी के किनारे स्थित है दोस्तों, इंपॉर्टेंट है दोस्तों, यहाँ से पूछा जाता है। जो मोहनजोदाड़ो है दोस्तों वो सिंधु घाटी सभ्यता के जो सिंधु नदी के किनारे है दोस्तों, उसकी जो खोज की थी दोस्तों राखलदास बनर्जी के द्वारा की गई थी। जो हड़प्पा दोस्तों रावी नदी के किनारे है दोस्तों, इसकी जो खोज की बात की जाए दोस्तों ये दयाराम साहनी और माधव स्वरूप वत्स ने 1921 के अंदर की थी दोस्तों। कालीबंगन की बात की जाए दोस्तों ये रहेगा घग्गर के अंदर, घग्गर नदी के किनारे पर, और ये रहेगा दोस्तों हमारे पास राजस्थान के अंदर। रंगपुर की बात की जाए दोस्तों ये रहेगा दोस्तों भादर, भादर नदी के किनारे पर, और ये रहेगा दोस्तों गुजरात के अंदर। लोथल रहेगा दोस्तों भगवा नदी के किनारे, और इसकी जो खोज की थी दोस्तों वो रंगनाथ राव ने की थी और गुजरात के अंदर है दोस्तों ये। आलमगीर की बात की जाए, आलमगीरपुर की बात की जाए दोस्तों ये रहेगा हिंडन नदी के किनारे, और ये रहेगा दोस्तों मेरठ और उत्तर प्रदेश के अंदर। रोपड़ की बात की जाए दोस्तों ये रहेगा हमारे पास सतलुज नदी के किनारे, और ये रहेगा दोस्तों पंजाब के अंदर। कोट तजीही, कोट तजीही रहेगा दोस्तों सिंधु के किनारे, और ये रहेगा दोस्तों सिंध प्रांत के अंदर। इसके अलावा चुंदड़ चुंदड़ों की बात की जाए दोस्तों ये भी दोस्तों हमारा सिंधु नदी के किनारे रहेगा, और ये भी रहेगा दोस्तों सिंध प्रांत के अंदर रहेगा। चलते दोस्तों अगले क्वेश्चन पे। मोहनजोदड़ो के स्नानागार विश्व के आश्चर्यजनक का निर्माण किसने बताया दोस्तों? वो बताया दोस्तों जॉन मार्शल ने। क्योंकि दोस्तों जो मोहनजोदड़ो के जो स्नानागार है ना वो इतने बड़े बड़े थे कि लगभग 11 मीटर के आसपास इसके जो साइज था।
चावल के जो साक्ष्य जो सर्वप्रथम दोस्तों कहाँ से मिले दोस्तों? वो मिले दोस्तों लोथल और रंगपुर से। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, पूछा जा चुका है। किस स्थल से हमें घोड़े के अवशेष मिले हैं दोस्तों? सुरकोटदा से मिले दोस्तों, इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ये भी पूछा जा चुका है। मोहनजोदड़ो से प्राप्त मुहर पर किसका अंकन किया दोस्तों? जो दोस्तों स्वास्तिक का जो चिन्ह है उसका जो अंकन किया गया मोहनजोदड़ो से। मोहनजोदड़ो से प्राप्त नर्तकी की मूर्ति की किस चीज से बनाई है दोस्तों? वो मिले दोस्तों कांसे से। दोस्तों अगला क्वेश्चन रहेगा, मोहनजोदड़ो से प्राप्त पशुपति शिव जो मोहर मिली है उस पर कितने कितने प्रकार के पशु का जो चित्र मिला दोस्तों? वो पांच प्रकार के पशु का चित्र मिला है। हमारा अगला क्वेश्चन रहेगा दोस्तों, सिंधु घाटी सभ्यता का वह स्थल जहाँ कब्रिस्तान में मनुष्य के साथ पालतू कुत्ता को दफनाए जाने के साक्ष्य मिले दोस्तों, वो मिलेगा दोस्तों रोपड़। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, रोपड़ रहेगा दोस्तों हमारे पास पंजाब के अंदर। सर्वाधिक संख्या में मोहरे किस स्थल से प्राप्त हुई है दोस्तों? सर्वाधिक संख्या में जो मोहरे जो मिली है दोस्तों वो मिली है हमारे पास मोहनजोदड़ो के अंदर। इसके अलावा दोस्तों हड़प्पाकालीन जो लोग थे वो सामान का जो आयात और निर्यात भी करते थे दोस्तों। तो कुछ आयातित जो वस्तु होती है वो मंगाई गई थी दोस्तों। चीन जो टीन है दोस्तों वो मंगवाते दोस्तों अफगानिस्तान से या ईरान से। चांदी है दोस्तों वो भी मेनली अफगानिस्तान और ईरान से मंगाते थे। ये दोस्तों इंपॉर्टेंट लाजवर्त, लाजवर्त को दोस्तों वो मंगवाते थे मेसोपोटामिया से। शीशा को दोस्तों मंगवाते थे वो राजस्थान से या ईरान से दोस्तों। जो सोना है दोस्तों वो मंगवाते थे अफगानिस्तान से दोस्तों। तांबा दोस्तों वो मिलता हमें खेतरी और बलूचिस्तान से दोस्तों। अब आता है दोस्तों हमारा वैदिक काल। वैदिक काल का जो जो दो भागों में बांटते हैं दोस्तों, एक ऋग्वैदिक काल के नाम से जानते हैं और एक उत्तर वैदिक काल से जानते हैं। जो ऋग्वैदिक काल का जो टाइम पीरियड है दोस्तों वो रहेगा पंद्रह सौ लेकर हज़ार ईसा पूर्व तक, और उत्तर वैदिक काल का जो टाइम पीरियड रहेगा दोस्तों हज़ार से छः सौ ईसा पूर्व तक रहेगा। करते हैं दोस्तों हम स्टार्ट अपने प्राचीन वैदिक काल से। जो ऋग्वैदिक काल का जो टाइम है दोस्तों, जैसा कि मैंने बताया जी, पंद्रह सौ लेकर हज़ार ईसा पूर्व तक था। उत्तर वैदिक काल की बात की जाए दोस्तों हज़ार से छः सौ ईसा पूर्व तक है दोस्तों। अब दोस्तों वेद के संकलनकर्ता कौन है दोस्तों? महर्षि वेदव्यास है दोस्तों। और दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, आर्य सबसे पहले कहाँ पर आकर बसे थे दोस्तों? वो बसे थे दोस्तों पंजाब और अफगानिस्तान के अंदर।
ऋग्वैदिक का वह मंडल जिसमें सोम देवता के बारे में वर्णन मिलता है दोस्तों, वो रहेगा दोस्तों हमारे पास नवा मंडल। नवा मंडल में हमारे पास सोमरस का जो वर्णन मिलता है दोस्तों। उपनिषद उपनिषदों की बात की जाए दोस्तों, वो रहेगी हमारे पास 108। पुराणों की बात की जाए दोस्तों, वो रहेगी हमारे पास 18। वेदांगों की बात की जाए दोस्तों, वो रहेगी हमारे पास छः। यज्ञ संबंधी विधि विधान, विधि विधान का वर्णन कहाँ से मिलता है दोस्तों? वो मिलता है दोस्तों हमारे पास यजुर्वेद से। महत्वपूर्ण स्लाइड है दोस्तों, यहाँ से कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है दोस्तों। यहाँ पे हम दोस्तों बात करेंगे हमारा कौन सा वेद है दोस्तों। यहाँ पे उसके जो ब्राह्मण ग्रंथ है दोस्तों वे कौन कौन से दोस्तों, जो उपवेद है दोस्तों वे कौन से, और उसका प्रवर्तक है दोस्तों वो कौन सा दोस्तों, और इसका जो वर्णन करने वाले दोस्तों उनको हम क्या नाम से जानते हैं दोस्तों, ये बताया गया दोस्तों। ऋग्वेद है दोस्तों, इसके अंदर दोस्तों सूक्त का जो संग्रह है वो मिलता है दोस्तों। कि जो ब्राह्मण ग्रंथ है दोस्तों वो मिलेगा हमारे ऐतरेय और कौत्स की। जो इसका जो उपवेद है दोस्तों वो रहेगा आयुर्वेद, और जिसके प्रवर्तक है दोस्तों वो रहेगा हमारे पास प्रजापति, और उसको अध्येता है या उसको जो वर्णन करने वाले दोस्तों पंडितों को क्या कहते हैं दोस्तों, होत्री। इसके अलावा बात की जाए तो यजुर्वेद की, यजुर्वेद के अंदर दोस्तों यज्ञ सामग्री, यज्ञ संबंधी विधि का वर्णन मिलता है दोस्तों। इसके जो ब्राह्मण ग्रंथ है दोस्तों वो मिलेगी तैत्तिरीय और शतपथ ब्राह्मण। इसके जो उपवेद है दोस्तों वो मिलेगा धनुर्वेद। इसके जो प्रवर्तक है दोस्तों यजुर्वेद के वो है दोस्तों विश्वामित्र, और उसके जो अध्ययकर्ता है दोस्तों वो मिलेगा हमारे पास अथर्वयु। इसके बाद में बात करते हैं दोस्तों सामवेद की। सामवेद को हम दोस्तों कहते हैं गीता का संग्रह। इसका जो ब्राह्मण ग्रंथ है दोस्तों पंचविश ब्राह्मण, उसको हम तंडे ब्राह्मण भी कहते हैं। इसका जो सामवेद सामवेद का जो उपवेद है दोस्तों वो रहेगा हमारे पास गंधर्व वेद। प्रवर्तक है दोस्तों नारद, और उसकी जो अध्येता है दोस्तों सामवेद की उसको कहते हैं उद्गाता। इसके अलावा दोस्तों अथर्ववेद, अथर्ववेद दोस्तों तंत्र मंत्र का संग्रह है दोस्तों इसके अंदर। इसका जो ब्राह्मण ग्रंथ है दोस्तों वो गोपथ ब्राह्मण रहेगा। इसका जो उपवेद की बात की जाए दोस्तों वो रहेगा हमारे पास शिल्पवेद। इसके जो प्रवर्तक की बात की जाए दोस्तों वो रहेगा हमारे पास विश्वकर्मा। इसके अध्येता की बात की जाए दोस्तों उसके अध्येता को कहते हैं हम ब्रह्म। बहुत ही महत्वपूर्ण स्लाइड है दोस्तों, प्लीज़ इसको आप याद कर लेना अच्छे से। यहाँ कई बार क्वेश्चन यहाँ से पूछा जाता है दोस्तों, उपवेद भी पूछ लेते हैं दोस्तों और ब्राह्मण ग्रंथ भी पूछ लेते हैं दोस्तों। और ऋग्वेद में क्या है दोस्तों, सूक्तों का संग्रह है दोस्तों। यजुर्वेद में क्या है दोस्तों, यज्ञ की विधि सामग्री है दोस्तों। सामवेद में क्या है दोस्तों, संगीत का वर्णन है दोस्तों। अथर्ववेद में क्या है दोस्तों, तंत्र मंत्र व मानव की जो शैली रहने की जो शैली है उसके बारे में बताया गया दोस्तों। अब हम करते हैं दोस्तों स्टार्ट।
आर्य शब्द का क्या अर्थ है दोस्तों? आर्य का अर्थ है दोस्तों श्रेष्ठ। सबसे पुराना वेद कौन सा दोस्तों? ऋग्वेद है, जैसा कि हम जानते हैं। ऋग्वेद में कुल कितने मंडल है दोस्तों? दस मंडल है दोस्तों। कितने सूक्त है दोस्तों? एक हज़ार अट्ठाईस सूक्त है दोस्तों। दोस्तों ऋग्वेद का जो पहला मंडल है और दसवां मंडल है, दसवें मंडल में दोस्तों बताया गया है कि वर्ण व्यवस्था का पहले सबसे पहले जो वर्णन मिलता है दोस्तों। त्रयी क्या है दोस्तों? जो ऋग्वेद, यजुर्वेद और सामवेद तीनों को मिलाकर हम त्रयी कहते हैं दोस्तों। अथर्ववेद इसके अंदर शामिल नहीं होता दोस्तों। वह वैदिक ग्रंथ जिसका वर्णन शब्द, वर्ण शब्द का जो सर्वप्रथम उल्लेख मिला दोस्तों ऋग्वेद में मिला दोस्तों, दसवें मंडल के अंदर मिला दोस्तों। वर्ण व्यवस्था से संबंधित पुरुष सूक्त कहाँ पाया दोस्तों? वो भी दोस्तों ऋग्वेद में मिला है दोस्तों। वह वेद जिसके अंदर वंशीकरण, तंत्र मंत्र, जादू टोना का वर्णन मिला है दोस्तों, वो भी दोस्तों हमारा अथर्ववेद रहेगा। वैदिक काल में अपराधियों को पकड़ने का कार्य कौन करता था दोस्तों? वो करते हैं हम उग्र। श्रेष्ठ व सम्राट लोगों की जो संख्या है वो क्या कहलाती थी दोस्तों? सभा कहलाती थी। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों ये दोनों। सामान्य जनता का प्रतिनिधित्व करने वाली संस्था को क्या कहते थे दोस्तों? समिति कहते थे दोस्तों। समिति के जो अध्यक्ष है दोस्तों उसको किस नाम से जाना जाता था दोस्तों? ईशान के नाम से हम जानते थे दोस्तों। वह स्थल जिसकी खुदाई से लोहियों के प्रचलन के प्राचीनतम साक्ष्य मिले हैं दोस्तों, वो है दोस्तों अंतरजी खेड़ा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, क्योंकि लोहे के जो प्राचीनतम साक्ष्य जो मिले वो एक हज़ार ईसा के आसपास मिले हैं दोस्तों, और वो मिले दोस्तों अंतरजी खेड़ा से मिले हैं। इसके अलावा बात की जाए दोस्तों, आर्यों द्वारा विकसित सभ्यता किस प्रकार की सभ्यता थी दोस्तों? ग्रामीण सभ्यता थी दोस्तों, हड़प्पाकालीन सभ्यता थी दोस्तों, नगरीय सभ्यता थी, और जो आर्य जो वैदिक काल की जो सभ्यता थी वो ग्रामीण सभ्यता थी दोस्तों। उपनिषद का मुख्य अर्थ क्या है दोस्तों? उपनिषद का जो मुख्य विषय है दोस्तों वो रहेगा दर्शन। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। मोक्ष शब्द का सबसे पहले उल्लेख कहाँ पे हुआ दोस्तों? श्वेतांबर, श्वेताश्वर जो उपनिषद है दोस्तों उसके अंदर मोक्ष शब्द का सबसे पहले उल्लेख हुआ है दोस्तों। दोस्तों वैदिक काल के एक बारे में और बता देता हूँ दोस्तों, जो वैदिक काल है और उत्तर वैदिक काल है दोस्तों। जो वैदिक काल में है दोस्तों, जो समाज था दोस्तों, उसका जो शासन था या कुछ भी कह लो आप, जो समाज था उसके अंदर दोस्तों जैसे एक ही परिवार के अंदर अलग अलग जाति के लोग पाए जाते थे। जैसे वो अपने काम या व्यवसाय के हिसाब से उनका जो जो वर्ग है वो निश्चित किया जाता किया जाता था तो दोस्तों। कोई युद्ध का काम करता था उसको क्षत्रिय कहा जाता था दोस्तों, जो विधि का काम करता था उसको पंडित कहा जाता था दोस्तों, इस प्रकार से। लेकिन उत्तर वैदिक काल में इन्होंने ये जो परंपरा थी ये चेंज हो गई थी दोस्तों। और फिर जो जो परिवार होता था दोस्तों, एक ही परिवार के लोग उसके वंशज फिर उसी उसी संबंध से जुड़ते थे दोस्तों, जो पारंपरिक हो गया था दोस्तों उत्तर वैदिक काल में। चलते दोस्तों हम आगे। नचिकेता और यम का जो संवाद है दोस्तों वो किस उपनिषद में है दोस्तों? वो मिलता है दोस्तों कठोपनिषद में। उपनिषद काल में राजा अश्वपति अश्वपति कहाँ के शासक था दोस्तों? केके के शासक थे दोस्तों। ऋग्वैदिक काल में जनता की गतिविधियों को देखने के लिए गुप्तचर को क्या कहते थे दोस्तों? सपस कहते थे दोस्तों। ऋग्वैदिक काल में निष्क शब्द का प्रयोग स्वर्ण आभूषण के लिए या गले के आभूषण के लिए हुआ दोस्तों, किंतु परवर्ती काल में इसका प्रयोग किस संदर्भ में हुआ दोस्तों? सिक्का के रूप में दोस्तों। पूछा कहा गया दोस्तों ऋग्वैदिक काल में दोस्तों जो हमारा शब्द है निष्क, इसका जो प्रयोग है स्वर्ण के रूप में हुआ है, आभूषण के रूप में, और परवर्ती काल में इसका जो प्रयोग हुआ है वो सिक्के के रूप में हुआ है दोस्तों। आर्यों का जो समाज है दोस्तों पितृ पितृ प्रधान था दोस्तों, और परिवार की जो सबसे छोटी इकाई है तो उसको परिवार या कुल कहते थे। सभा और समिति प्रजापति की दो पुत्रियां होती थी दोस्तों। ये कहाँ का है दोस्तों? ये अथर्ववेद के अंदर कहा गया है। और परीक्षित परीक्षित को ही यहाँ पे अथर्ववेद में बहुत ही महत्वपूर्ण राजा माना गया है दोस्तों। वैदिक कालीन सर्वाधिक पवित्र नदी कौन सी है दोस्तों? वो रहेगी हमारे पास सरस्वती नदी, वैदिक काल की सबसे महत्वपूर्ण नदी या पवित्र नदी है दोस्तों। जो ऋग्वेद की जो ईरानी भाषा, जो ऋग्वेद की अनेक बातें जो ईरानी भाषा के किस ग्रंथ के साथ मेल खाती है दोस्तों? वो मिलती है दोस्तों अवेस्ता। ये दोस्तों ईरानी भाषा का जो ग्रंथ है वो अवेस्ता, उसकी जो कुछ बातें हैं वो हमारे ऋग्वेद के अंदर भी मिलती हैं। भारतीय संगीत का जनक किसे कहा जाता है दोस्तों? वो मिलता है दोस्तों सामवेद को कहा जाता है दोस्तों। कौन सा वेद्य गद्य और पद्य में, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। एकमात्र वेद जो जिसका वर्णन है वो गद्य और पद्य दोनों में लिखा गया है दोस्तों, वो है हमारे पास यजुर्वेद। संगीत का वर्णन सामवेद के अंदर मिलता है दोस्तों। यज्ञ की विधि का वर्णन हमें ऋग्वेद में मिलता है दोस्तों। जादू टोना ये सब कहाँ से मिलते हैं दोस्तों? अथर्ववेद में मिलते हैं दोस्तों। ऋग्वेद से दूसरे सातवें मंडल को क्या कहा दोस्तों? उसको हम गोत्र मंडल के नाम से जानते हैं दोस्तों। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों ये भी। अस्तोमा सदगम्य वाक्य कहाँ से लिया गया दोस्तों? ये भी यजुर्वेद से लिया गया दोस्तों। किस वेद के?
अथर्ववेद में। ऋग्वेद में इंद्र के बाद सर्वाधिक संख्या में मंत्र किस देवता को समर्पित है दोस्तों? ऋग्वेद काल में जो सबसे महत्वपूर्ण जो देवता थे वो इंद्र देवता थे, उसके बाद में अग्नि देवता थे दोस्तों। जो उत्तर वैदिक काल है उसके बाद में उसका जो स्थान का जो इंद्र का जो स्थान है वो गिर जाता है, लेकिन ऋग्वैदिक काल में जो इंद्र देवता सबसे महत्वपूर्ण देवता थे और उसके बाद में जो देवता थे वो अग्नि देवता थे। आर्यों का जो मुख्य पेय पदार्थ है वो कौन सा दोस्तों? सोमरस था दोस्तों। और सोम का वो जो वर्णन है वो कौन से मंडल में मिलता है दोस्तों? नौवें मंडल में मिलता है। गायत्री मंत्र का सर्वप्रथम किस ग्रंथ में उल्लेख मिलता है दोस्तों? वो ऋग्वेद में मिलता है दोस्तों। गायत्री मंत्र है वो किस देवता को समर्पित है दोस्तों? वो रहेगा हमारे पास सावित्री को। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। बोजाग कोई अभिलेख क्यों महत्वपूर्ण है? क्योंकि यहाँ से प्राप्त अभिलेखों से वैदिक देवी देवताओं का वर्णन मिलता है दोस्तों। बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों। उत्तर वैदिक काल में आर्य संस्कृति का केंद्र समझा जाता है दोस्तों, वो मानता है दोस्तों हमारे पास मगध और अंग को। जो उत्तर वैदिक काल है जहाँ से वे उनका शासनकाल जो चलता था वो है दोस्तों मगध और अंग। वहाँ पे शक्ति का जो प्रमुख केंद्र वो यही है दोस्तों। ये बहुत इंपॉर्टेंट स्लाइड है दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट। कुछ प्रमुख दर्शन है दोस्तों और उनके जो प्रवर्तक है दोस्तों, कई बार पूछा जाता है दोस्तों। ये जो पर चारवाक दर्शन है दोस्तों उसके जो प्रवर्तक मिलेंगे वो हमें चारवाक मिलेंगे। न्याय के जो प्रवर्तक, न्याय दर्शन के जो प्रवर्तक है दोस्तों वो महर्षि गौतम मिलेंगे दोस्तों। सांख्य दर्शन के जो प्रवर्तक है वो कपिल मिलेंगे दोस्तों। योग दर्शन के जो प्रवर्तक है वो मिलेंगे पतंजलि। वैशेषिक जो दर्शन है उसके जो प्रवर्तक मिलेंगे कणाद व उलूक। पूर्व मीमांसा के जो प्रवर्तक है वो मिलेंगे जैमिनी। उत्तर मीमांसा के जो जो प्रवर्तक है वो मिलेंगे बदरायण। और सबसे प्राचीन दर्शन किसे माना गया दोस्तों? वो सांख्य दर्शन को माना गया। ये भी इंपॉर्टेंट है दोस्तों। यहाँ से कई बार एच एस सी और एस एस सी पूछ चुकी है दोस्तों, खासकर जो न्याय दर्शन, सांख्य दर्शन, योग दर्शन, ये तीनों तो बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों। स्लाइड इंपॉर्टेंट है दोस्तों, खासकर चार या पांच देवता जो मैं आपको बताऊंगा वो आपको अच्छी तरह से याद रखना है दोस्तों।
सबसे इंपॉर्टेंट है दोस्तों वैदिक काल के अंदर इंद्र देवता, उसको हम युद्ध और वर्षा के देवता के नाम से जानते थे दोस्तों। सोम देवता वनस्पति के देवता थे दोस्तों। पूषण देवता पशुओं के देवता थे दोस्तों। जो अश्विन देवता थे वो विपत्तियों को हरने वाले देवता थे दोस्तों। मरुत देवता आंधी व तूफान के देवता थे दोस्तों। अग्नि देवता देव व मनुष्य के बीच मध्यस्थता इंपॉर्टेंट है दोस्तों। उषा प्रगति व उत्थान के देवता। दहो दो है दोस्तों, तो ये भी इंपॉर्टेंट है दोस्तों। और शुरू के हमारे पास दो, ये चार तो बिल्कुल रट लेना दोस्तों। वैदिक काल में मनुष्य एवं देवता के बीच में मध्यस्थता निभाने वाले कौन से देवता थे दोस्तों? अग्नि देवता, जो इंद्र के बाद में दूसरे सर्वश्रेष्ठ देवता के नाम से भी जानते थे दोस्तों। गोत्र शब्द का सर्वप्रथम कहाँ उल्लेख मिलता है दोस्तों? वो मिलता है दोस्तों ऋग्वेद में। पूर्व वैदिक आर्यों का धर्म प्रमुखता क्या था दोस्तों? वो था दोस्तों प्रकृति पूजा और यज्ञ। हमारा अगला क्वेश्चन है दोस्तों, वैदिक युग में प्रचलित लोकप्रिय शासक प्रणाली कौन सी थी दोस्तों? वैदिक युग में जो <clears throat> प्रचलित लोक प्रणाली थी दोस्तों, वंश परंपरागत राजतंत्र। जो राजतंत्र था दोस्तों उस टाइम पे वैदिक युग में, उत्तर वैदिक युग में ये परंपरा चेंज हो गई थी दोस्तों, फिर परंपरागत हो गई थी दोस्तों और वंश के अकॉर्डिंग भी हो गई थी। हमारा अगला क्वेश्चन है दोस्तों, ऋग्वेद में उल्लेखित सबसे महत्वपूर्ण व सबसे पवित्र नदी कौन सी थी दोस्तों? सरस्वती नदी थी दोस्तों। ऋग्वेद में सिंधु नदी का सबसे पहले ज़्यादा बार वर्णन हुआ दोस्तों, और गंगा नदी का कितनी बार वर्णन हुआ दोस्तों? एक बार वर्णन हुआ। यमुना का दोस्तों तीन बार हुआ दोस्तों। जो ऋग्वैदिक काल में कुछ महत्वपूर्ण नदियाँ थी दोस्तों, उनका जो अलग अलग नाम था दोस्तों, जो प्राचीन काल में अलग नाम है दोस्तों और ऋग्वैदिक काल में नदियों का नाम अलग था दोस्तों। बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों। जैसे कुंभा नदी है दोस्तों, उसको हम काबुल नदी कहते हैं। वितस्ता नदी है दोस्तों, उसको हम झेलम नदी कहते हैं। आस्किनी नदी है दोस्तों, उसको हम चेनाब नदी कहते हैं। विपाशा जो नदी है दोस्तों, उसको हम व्यास नदी कहते हैं। सदा सदानीरा जो नदी है दोस्तों, उसको हम गंडक कहते हैं। गोमती जो नदी है दोस्तों, उसको हम गोमल कहते हैं। सुवस्तु नदी जो है उसको स्वात नदी कहते हैं। कुर्म जो नदी है उसको जो कुर्रम नदी कहते हैं। और दरस्वती नदी है दोस्तों, घग्गा नदी कहते हैं। इंपॉर्टेंट स्लाइड है दोस्तों, एक बार अपने नज़रों से निकाल लेना।
हमारा अगला क्वेश्चन रहेगा दोस्तों, राजसूय यज्ञ किस लिए किया जाता था दोस्तों? राजसूय यज्ञ तब होता था दोस्तों जब राजा के सिंहासन, अपने सिंहासन में बैठता था दोस्तों, या उसका जो राज्याभिषेक होता था दोस्तों, तब राजसूय यज्ञ किया जाता था दोस्तों। राजसूय यज्ञ का सबसे पहले वर्णन जो है दोस्तों वो किस ग्रंथ में मिलता है दोस्तों? वो मिलता है दोस्तों हमारे पास ऐतरेय ब्राह्मण के अंदर। राजा की उत्पत्ति का सिद्धांत सर्वप्रथम कहाँ मिलता है दोस्तों? राजा की उत्पत्ति का जो सिद्धांत है दोस्तों वो भी सबसे पहले मिलता है हमारे पास ऐतरेय ब्राह्मण के अंदर। वाजपेयी यज्ञ क्यों होता था दोस्तों? वाजपेयी यज्ञ होता था सिर्फ और सिर्फ शक्ति प्रदर्शन के लिए और जन प्रजा की मनोरंजन के लिए होता है। इंपॉर्टेंट है दोस्तों, कई बार अच्छे लेवल के क्वेश्चन पूछे जाते हैं दोस्तों, तो यहाँ से पूछे जा सकते हैं। <clears throat> अश्वमेध यज्ञ क्यों करते हैं दोस्तों? अश्वमेध यज्ञ होता था दोस्तों अपने जो प्रशासन को फैलाव के लिए करते हैं, जैसे राम ने किया था दोस्तों अश्वमेध यज्ञ, जब लव और कुश ने घोड़ों को रोका था दोस्तों। इसके बाद में दोस्तों अग्निष्टोम में यज्ञ क्यों कहते हैं दोस्तों? जो अग्निष्ठ में देवता को प्रसन्न करने के लिए किया जाता है दोस्तों ये। चलते हैं दोस्तों हम आगे। भारतीय दर्शन का स्रोत किसे माना जाता है दोस्तों? उपनिषद को दोस्तों भारतीय दर्शन का जो स्रोत मानते हैं। इंपॉर्टेंट है दोस्तों। दशराज युद्ध किस नदी के तट पर लड़ा गया था दोस्तों? दशराज जो युद्ध है वो दोस्तों परुष्णी नदी के किनारे लड़ा गया दोस्तों। ये लड़ाई क्यों किसके बीच हुआ था दोस्तों? राजा सुदास दस अन्य जनों के बीच में जो हुआ था दोस्तों, इसलिए वो लड़ा गया था। दशराज यज्ञ का जो महत्वपूर्ण या प्रमुख कारण है वो क्या था दोस्तों? जो राजा जो सुदास था दोस्तों, उसने अपने जो पुरोहित थे विश्वामित्र को हटाकर और वशिष्ठ को नियुक्त कर दिया था दोस्तों। इसलिए विश्वामित्र उससे बहुत ज़्यादा नाराज हो गए थे और उन्होंने जो दस राजाओं से साथ लेकर युद्ध लड़ा था दस राजा सुदास के साथ, जिसमें राजा सुदास की जीत हो गई थी दोस्तों। ऋग्वैदिक कालीन वह संस्था जिसको वृद्ध और विद्वानों की सहभागिता होती थी दोस्तों, विदथ, बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों। विदथ दोस्तों ऐसी संस्था थी दोस्तों जहाँ पर वृद्धों और विद्वानों को एक साथ बैठते थे। क्वेश्चन रहेगा दोस्तों, ऋग्वैदिक काल का स्वेच्छाचारी कर जो उत्तर वैदिक काल में नियमित हो गया था दोस्तों, बलि कर। जो ये कर है दोस्तों, बलि जो कर है, पहले जो ऋग्वैदिक काल था दोस्तों लोग अपनी इच्छा के अनुसार देते थे, कोई कुछ भी देता था, कोई कुछ भी देता था, लेकिन उत्तर वैदिक काल में ये जो दोस्तों प्रैक्टिकली बन गया था और उसको नियमित ही कर दिया गया था दोस्तों। आर्यों के देवताओं में सबसे प्रिय देवता कौन से थे दोस्तों? इंद्र देवता। इंद्र देवता थे दोस्तों जो ऋग्वैदिक काल है उसके अंदर सबसे महत्वपूर्ण देवता माने जाते हैं।
इंद्र की जो, जो तुलना थी दोस्तों वो ईरानी देवता थे बुरिजस, बुरिजस के साथ इसकी तुलना की जाती थी दोस्तों। इंद्र की तुलना किस यूनानी देवता से की जाती थी? तो वो थे दोस्तों ज्यूस। ज्यूस जो ईरानी देवता थे उसके साथ इसकी जो जो तुलना की जाती थी दोस्तों। किस ब्राह्मण के अनुसार पुत्री ही समस्त दुखों का स्रोत होता है, किंतु पुत्र परिवार का रक्षक रक्षक होता है? ये किस ब्राह्मण ग्रंथ में कहा दोस्तों? ऐतरेय ब्राह्मण। और ऐतरेय ब्राह्मण किसका ब्राह्मण ग्रंथ है दोस्तों? यजुर्वेद का। किस ब्राह्मण में चार वर्णों की व्यवस्था, चार वर्णों के कर्तव्यों का उल्लेख है दोस्तों? ऐतरेय ब्राह्मण। मानव जाति का पिता किसे कहा जाता है दोस्तों? मनु को कहा कहा जाता है दोस्तों। सांख्य दर्शन के प्रथम तत्व क्या है दोस्तों? प्रकृति। प्रकृति है दोस्तों सांख्य दर्शन के प्रथम तत्व। विश्व में सबसे ज्यादा प्रसारित भारतीय दर्शन कौन सा दोस्तों? योग दर्शन रहेगा दोस्तों। कौन सा दर्शन ईश्वर को विश्व की सृष्टि का सृष्टिकर्ता मानता है दोस्तों? न्याय दर्शन मानते हैं दोस्तों। वेदों के कर्मकांड और ब्राह्मण ग्रंथों का संबंध दर्शन से दोस्तों पूर्व मीमांसा पूर्व मीमांसा से है दोस्तों। इसके अलावा बात करें दोस्तों हमारा अंतिम क्वेश्चन की, तो वह दर्शन जो केवल ब्रह्म को ही सत्य मानता है दोस्तों वो है उत्तर मीमांसा। आशा करता हूं दोस्तों आपको हमारी ये वीडियो बहुत ही पसंद आई होगी दोस्तों। इसी तरह से हम कुछ महत्वपूर्ण टॉपिक जो खासकर एसएससी के द्वारा पूछे जा सकते हैं या एसएससी के द्वारा पूछे जा सकते हैं, जैसे हड़प्पाकालीन सभ्यता सब हो गया हमारे पास, वैदिक काल हो गया दोस्तों। इसके बाद हम दोस्तों बात करें गुप्त काल की बात करेंगे, हर्षवर्धन काल की बात करेंगे और मध्य मध्यकालीन भारत की बात करेंगे। जैसे वो कुछ महत्वपूर्ण टॉपिक है दोस्तों जो एसएससी ज़्यादातर क्वेश्चन पूछती है, हम सिर्फ पहले वही करेंगे, उसके बाद में हम दोस्तों कुछ जो टॉपिक छोटे मोटे उनको हम डिस्कस करेंगे दोस्तों। ठीक है दोस्तों, आशा करता हूँ आपको हमारी वीडियो बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी दोस्तों। प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद दोस्तों, आपका दिन शुभ हो।